क्या आप Acer का लैपटॉप रखे हैं और आपके लैपटॉप में bluetooth जो है वो काम नहीं कर रहा है, वर्क नहीं कर रहा है, तो चिंता करने की कोई बात नहीं है। चाहे आपके लैपटॉप में जो भी प्रॉब्लम हो, चाहे आपका bluetooth शो नहीं कर रहा है, या आपका bluetooth जो है वो कनेक्ट नहीं हो रहा है किसी भी डिवाइस से, या आपके bluetooth में और भी कोई प्रॉब्लम आ रहा है, तो सारा का सारा प्रॉब्लम आपका इसे सिंगल वीडियो में दूर हो जाएगा। बस आप केवल इस वीडियो को पूरा देख लीजिए। तो चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले आपको करना क्या है कि यहाँ पे स्टार्ट बटन पे क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पे सर्च बार में आपको लिखना है डिवाइस मैनेजर, ठीक है। यहाँ पे आपको डिवाइस मैनेजर लिखना है, तो यहाँ पे डिवाइस मैनेजर ऊपर में आ जाएगा। तो यहाँ पे आपको कर देना है क्लिक। तो यहाँ पे डिवाइस मैनेजर जो है वो ओपन हो जाएगा। तो यहाँ पे आपको देखना है कि यहाँ पे आपका bluetooth दिखा रहा है या नहीं दिखा रहा है। यहाँ पे देखिए, यहाँ पे जो bluetooth दिखा रहा है, तो यहाँ पे आपको चेक करना है कि यहाँ पे आपका bluetooth दिखा रहा है या नहीं दिखा रहा है। यदि दिखा रहा है तो आप जो है अपने bluetooth को अपडेट कर दीजिए यहाँ से। तो ज़्यादा जानकारी के लिए आप इस वीडियो को देख लीजिए। और मान चलिए कि यहाँ पे यदि आपका bluetooth नहीं दिखा रहा है तो आपको जो है सबसे पहले अपने कंप्यूटर में bluetooth ड्राइवर को इंस्टॉल करना पड़ेगा, तभी आपका bluetooth जो है वो चलेगा। तो ज़्यादा जानकारी के लिए आप इस वीडियो को देख लीजिए। तो ड्राइवर को चेक कर लेने के बाद आप जो है bluetooth को चला के देखिए, यदि चलता है तो ठीक है और नहीं चलता है तो bluetooth के नहीं चलने का और भी कारण हो सकता है, जैसे कि bluetooth ड्राइवर का अपडेट ना होना लेटेस्ट वर्जन में, या bluetooth ड्राइवर का इंस्टॉल ना होना, या bluetooth में येलो मार्क या डाउन एरो का सिंबल आ जाना यानी कि साइन आ जाना, या बायोस का अपडेट ना होना, या bluetooth सपोर्ट सर्विस का ऑफ होना, या और भी कारण हो सकते हैं। पर मुख्य जो कारण है वो यही है bluetooth के नहीं चलने का लैपटॉप में। तो आप कीजिए क्या कि सबसे अच्छा या तो bluetooth ड्राइवर को अपडेट कर दीजिए या तो फिर न्यू ड्राइवर ही डाउनलोड करके इंस्टॉल कर दीजिए। तो आपका जो है 90% का प्रॉब्लम जो है bluetooth का वो ड्राइवर से ही सॉल्व हो जाएगा। तो इस वीडियो में मैं आपको बताता हूँ कि आप जो है अपने bluetooth ड्राइवर को, न्यू bluetooth ड्राइवर को कैसे इंस्टॉल करेंगे, ठीक है। तो आपको करना क्या है कि अपने क्रोम ब्राउजर को ओपन कर लेना। उसके बाद यहाँ पे सर्च बार में आपको टाइप करना है Acer सर्विस एंड सपोर्ट, ये लिख के आपको करना क्या है, इंटर कर देना है। उसके बाद आपको यहाँ पे पहले ही वाले लिंक पे क्लिक कर देना है, ठीक है। इस लिंक पे support and service and support Acer official site, इसमें आपको करना क्या है, क्लिक कर देना है। वैसे इस वेबसाइट का जो लिंक है आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, तो वहां पे क्लिक करके आप डायरेक्ट यहाँ पे आ सकते हैं। तो यहाँ पे कुछ इस तरह खुलेगा, तो आपको स्क्रॉल करते हुए नीचे की ओर आना है। उसके बाद यहाँ पे देखिए ड्राइवर एंड मैनुअल लिखा हुआ है, तो यहाँ पे आपको करना क्या है, क्लिक कर देना। उसके बाद थोड़ा सा इंतजार करना है। तो देखिए एक और नया पेज खुल गया। तो यहाँ पे आपको करना क्या है कि यहाँ पे आपको अपने लैपटॉप का या तो सीरियल नंबर डाल देना है या तो फिर मॉडल नंबर डाल देना। इन दोनों में से आप कोई भी डाल सकते हैं। तो मैं यहाँ पे अपने लैपटॉप का मॉडल नंबर डाल के आपको बताता हूँ।
जैसे मेरा है ए, उसके बाद है 315, ठीक है, उसके बाद अंठावन। तो देखिए यहाँ पे ऑटोमेटिक आ गया ये वाला। तो मैं इसमें क्लिक करता हूँ तो आपका जो भी हो, जो भी मॉडल नंबर हो वो डाल दीजिए। मॉडल नंबर से खोजना बहुत ही आसान है। यदि आपको अपने लैपटॉप का मॉडल नंबर नहीं पता है तो आप यूट्यूब पे सर्च कीजिए कि लैपटॉप का मॉडल नंबर कैसे चेक किया जाता है, तो बहुत सारा वीडियो आ जाएगा, तो आप किसी भी वीडियो को देख के सीख लीजिए। उसके बाद यहाँ पे खुल गया, ठीक है। तो आपको करना क्या है, यहाँ पे नीचे की ओर आना। देखिए यहाँ पे ड्राइवर एंड मैनुअल्स लिखा हुआ है, तो यहाँ पे आपको केवल ऑपरेटिंग सिस्टम को बता देना है कि हाँ मेरा इतने इतना ऑपरेटिंग सिस्टम है। तो आपका जो भी ऑपरेटिंग सिस्टम हो, विंडोज 10 या 11, तो और बीट भी, बीट भी बहुत इंपॉर्टेंट है। जैसे यहाँ पे बता रहा है 32 बीट, 64 बीट, तो बीट में बता देता हूँ जल्दी से चेक करने के लिए। तो आपको करना क्या है कि यहाँ पे my computer में राइट क्लिक करना है, प्रॉपर्टीज में क्लिक करना है। तो देखिए यहाँ पे सिस्टम टाइप में यहाँ पे बीट दिखा देगा आपका जितना भी बीट रहेगा, ठीक है। तो आपको करना क्या है कि उतना ही में आपको तो ऑपरेटिंग सिस्टम पता होगा और मैंने बीट बता दिया चेक करने के लिए, तो आपको उतना ही में क्लिक कर देना। उसके बाद यहाँ पे ड्राइवर में केवल क्लिक कर देना, उसके बाद कुछ नहीं करना, सारा ड्राइवर यहाँ पे सामने खुल के आ जाएगा। देख सकते हैं ये हो गया ऑडियो का और यहाँ पे Bluetooth का मिल जा रहा है, देखिए। तो यहाँ पे आपको एक चीज और करना है, देखिए यहाँ पे Bluetooth का तीन दिखा रहा है, ये एक हो गया, ये दूसरा हो गया और यहाँ पे एक तीसरा हो गया। तो आप यहाँ पे ढूंढेंगे कैसे कि आपको कौन सा इंस्टॉल करना है, तो आप यहाँ पे वेंडर से चूज कर सकते हैं। देखिए वेंडर का मतलब हो गया कि आपके जो लैपटॉप में कौन सा कंपनी का Bluetooth लगा हुआ है। जैसे यहाँ पे इंटेल हो गया, ये भी इंटेल हो गया, यहाँ पे ओथोरस हो गया। तो आपको यदि पता है तो ठीक है, आप तुरंत यहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं, और यदि नहीं पता है तो यहीं से चेक किया जाता है डिवाइस मैनेजर से। तो यहाँ पे आप जैसे ही क्लिक करेंगे नेटवर्क अडॉप्टर में, खोजने दीजिए किधर गया, देखिए यहाँ पे जूम करके दिखाता हूँ, ज़्यादा ही जूम हो गया। देखिए यहाँ पे नेटवर्क अडॉप्टर, ठीक है। तो यहाँ पे आपको करना क्या है कि डबल क्लिक करना, तो ये खुल जाएगा। तो यहाँ पे आपको देखना है वायरलेस नेटवर्क अडॉप्टर, लास्ट में देखना, लास्ट में चेक करना है कि वायरलेस नेटवर्क अडॉप्टर कहाँ पे लिखा हुआ है। तो चेक कर लीजिए, तो यहाँ से आपको पता चल जाएगा कि आपके कंप्यूटर में कौन सा कंपनी का यानी कौन सा वेंडर का Bluetooth लगा हुआ है, ठीक है। उसके बाद वापस वहीं पे आइए, उसके बाद आपको पता चल जाएगा। उसके बाद डाउनलोड करने के लिए कुछ नहीं करना, देखिए सभी के बगल में यहाँ पे डाउनलोड डाउनलोड लिखा हुआ है, तो आपका जो भी वेंडर हो उसी के बगल में यहाँ पे डाउनलोड लिखा हुआ है, तो बस क्लिक कर देना आपको। तो यहाँ पे डाउनलोडिंग स्टार्ट हो जाएगा। तो यहाँ पे थ्री डॉट में क्लिक कीजिए, डाउनलोड में क्लिक कीजिए और देखिए कि यहाँ पे डाउनलोड हो रहा है कि नहीं। देखिए यहाँ पे डाउनलोड भी हो गया, लेकिन ये जिप फाइल में तो यहाँ से ये इंस्टॉल नहीं होगा। तो इसको इंस्टॉल करने के लिए सबसे पहले इसको अनजिप करना पड़ेगा। तो ज़्यादा जानकारी के लिए आप इस वीडियो को देख लीजिए, तो आपको पता चल जाएगा कि जिप फाइल को अनजिप कैसे किया जाता है। फिलहाल मैं यहाँ पे जल्दी से बता देता हूँ। तो आपको करना क्या है कि यहाँ पे शो इन फोल्डर में क्लिक कर देना है, तो ये जहाँ भी रहेगा दिखा देगा। देखिए यहाँ पे, तो आपको करना क्या है, इसी के ऊपर राइट क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ से एक्सट्रैक्ट फाइल कर देना है। उसके बाद यहाँ पे डेस्कटॉप में क्लिक कर देना है।
उसके बाद यहाँ पे एक फोल्डर बना लीजिए सबसे अच्छा, ठीक है। और कुछ नाम दे दीजिए फोल्डर का, जैसे मैं अपना ही नाम यहाँ पे लिख देता हूँ। उसके बाद ओके कर देता हूँ। तो यहाँ से ये एक्सट्रैक्ट हो गया। उसके बाद सारा चीज़ मिनिमाइज कीजिए। देखिए मेरा ही नाम से मैंने यहाँ पे क्रिएट किया था, तो यहाँ पे आ गया, एक्सट्रैक्ट हो गया। तो उसके बाद यहाँ पे इसको खोलिए। उसके बाद देखिए कि सेटअप का फाइल कहाँ पे है, ढूंढिए। तो देखिए यहाँ पे है सेटअप का फाइल। तो इसको इंस्टॉल करने के लिए कुछ नहीं करना है, इसी के ऊपर डबल क्लिक कर देना है या राइट क्लिक करके यहाँ पे रन एज एडमिनिस्ट्रेटर पे क्लिक कर देना है। उसके बाद यहाँ पे इंग्लिश ही रहने देना है, यहाँ से ओके कर देना है। उसके बाद यहाँ पे इंस्टॉलिंग का प्रोसेस स्टार्ट हो जाएगा, तो आपको थोड़ा सा वेट करना पड़ेगा। उसके बाद यहाँ नीचे से नेक्स्ट कर देना है। उसके बाद यहाँ से एक्सेप्ट कर लेना है। उसके बाद नेक्स्ट कर देना है। उसके बाद नेक्स्ट कर देना है। उसके बाद यहाँ पे क्लिक करके यहाँ से ऑन कर लेना है। उसके बाद यहाँ पे इसको इनेबल कर लेना है या डिसेबल रहेगा। उसके बाद यहाँ पे क्लिक करके यहाँ पे लैपटॉप कर देना है। उसके बाद यहाँ से नेक्स्ट कर देना है। उसके बाद इंस्टॉल पे क्लिक कर देना और कुछ नहीं करना, बस इंतजार करना है, अपने आप यहाँ पे इंस्टॉलिंग ले लेगा। तो जैसा ही इंस्टॉलिंग कंप्लीट हो जाएगा तो आपको करना क्या है, फिनिश पे क्लिक करके फिनिश कर देना है। उसके बाद आपको वापस से डिवाइस मैनेजर को खोल लेना है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे देखना है कि Bluetooth आया कि नहीं आया, और यदि Bluetooth यहाँ पे दिखा दिया इसका मतलब आपका Bluetooth जो है वो सक्सेसफुली इंस्टॉल हो गया है। उसके बाद आप जो है Bluetooth को चला के देखिए कि आपका Bluetooth काम कर रहा है या नहीं काम कर रहा है। और यदि फिर भी वर्क ना करे तो आपको जो है अपने कंप्यूटर के बायोस को अपडेट करना पड़ेगा और Bluetooth सपोर्ट सर्विस को ऑन करना पड़ेगा, तभी वर्क करने लगेगा। तो इतना सारा चीज़ एक सिंगल वीडियो में, यानी कि इसी वीडियो में बताना पॉसिबल नहीं है। तो इन सारी चीज़ का वीडियो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, जाइए डिस्क्रिप्शन बॉक्स और चेक कीजिए। तो दोस्तों बस जाते जाते एक ही चीज़ कहना चाहता हूँ कि वीडियो को लाइक और शेयर भी कर दीजिए, क्योंकि दोस्तों वीडियो बनाने में काफ़ी मेहनत लगता है। और यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में।